हेलो व्यूवर्स, नमस्ते and welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे turai ki sabji, जिसे मोस्टली घर में लोग लाना या खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन जैसे हम यूजुअल turai बनाते हैं उससे अगर recipe हट के बनाया जाए तो काफ़ी लोग उसे खाने में इंटरेस्टेड रहते हैं। तो ऐसे ही हट के recipe मैं लेके आई हूँ turai के लिए, और हम इसे बनाएंगे थ्री मेन ingredients से। That's it. तो सबसे पहले आपको turai लेनी है। यहाँ पर मैंने आधा किलो turai लिया है और ये काफ़ी लंबा है, इसलिए मैं इसे हाफ कट करके इसके सारे छिलके उतार लूँगी। तो इस तरह से आपको सारे छिलके उतार लेने हैं और सारे turai के जब छिलके उतर जाए उसके बाद हम इसे वॉश करेंगे और वॉश करने के बाद इस तरह से हम काट लेंगे। तो यहाँ पर सारे turai कट करके तैयार है। तो यहाँ आपको पैन लेना है और उसमें दो बड़े चम्मच Besan डालना है और इसे भून लेना है। इसे तब तक भूनना है जब तक इसमें से आपको सौंधी सौंधी यानी एरोमेटिक सुगंध ना आने लगे, स्मेल ना आने लगे। तो जैसे ही ये हो जाता है, भून जाता है, इसको आप उतार करके साइड में रख लीजिए और वापस से सेम पैन में हम थोड़ा Oil डालेंगे और उसको गरम करेंगे। गरम होने के बाद हम डालेंगे इसमें ज़ीरा और सौंफ। जैसे ही क्रैकल होने लगे हम इसमें कटे हुए सारे turai पीसेस डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, सौते हो जाए, उसके बाद आप इसे ढक दीजिए और दो मिनट के लिए पकने दीजिए। दो मिनट के बाद हम ढक्कन खोलेंगे और देखेंगे कि यहाँ जितने भी हमने turai डाले थे वो साइज़ में छोटे हो गए हैं, क्वांटिटी भी कम हो गई है, यानी कि ये काफ़ी हद तक पक चुका है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे कटे हुए ग्रीन चिलीज़, साथ ही साथ डालेंगे Haldi और जितना आपको स्पाइसी चाहिए उतना ही रेड चिली। इन सब चीज़ों को आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और थोड़ी देर उसे पकने देना है। तो इसे वापस से आप ढक लीजिए और, और दो मिनट के लिए पकने दीजिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हमारा turai और कितनी अच्छी तरह से पक चुका है। थोड़ा इसकी क्वांटिटी कम हो गई है, तो इस स्टेज में हम डालेंगे Tomato puree. अगर आपके पास Tomato puree है तो आप वो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसमें chopped टमाटोज़ भी डाल सकते हैं। अगर आप chopped टमाटोज़ डालते हैं तो वापस से इसे मिक्स करके ढककर इसे गलने तक देने के लिए इंतज़ार कीजिए। तो जैसे ही आपके टमाटर जब गल जाएंगे, पक जाएंगे, उसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे, जैसे कि धनिया पाउडर और Garam masala. इन दोनों मसालों को डालने के बाद आपको वापस से अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसे थोड़ी देर ढक करके आपको पका लेना है। यहाँ पर देखिए, जब दो मिनट तक हम जब इसे पकाते हैं ढककर, उसके बाद आप देखिए कितनी अच्छी तरह से मसाला इसमें मिक्स हो चुका है, भुन चुका है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और डालेंगे इसमें थोड़ा सा धनिया। इनको भी अच्छी तरह से थोड़ी देर पका लेंगे और उसके बाद हमने जो भून करके रखा था Besan, उसे भी लास्ट में ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद इसे वापस से आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और आपको इसे पका लेना है जब तक कि अच्छी तरह से पक नहीं जाते। वैसे तो इसमें हमने ऑलरेडी भुना हुआ बेसन डाला है, अगर आप नहीं डालते, कच्चा बेसन डालते तो आपको ज़्यादा देर तक पकाना पड़ता और हो सकता है कि जब आप सब्जी उतारें तो उसका कच्चापन का स्मेल रह जाए। तो इसलिए मैं हमेशा सजेस्ट करूँगी कि आप भुना हुआ बेसन ही लास्ट में ऐड करें। तो यहाँ बस आपको दो मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से भून लेना है, ढक करके थोड़ी देर और पका लेना है सिर्फ दो मिनट के लिए। और फिर यहाँ देखिए आपकी सब्ज़ी बनकर के तैयार है, रेडी टू सर्व है। चाहे तो आप इसे चपाती के साथ खाइए, फुल्के के साथ खाइए या फिर आप इसे राइस और दाल के साथ खाइए। ये बहुत ही अमेजिंग लगता है। ना इसमें ओनियन गया है, ना इसमें जिंजर गया है, ना इसमें गार्लिक गया है। Only three main ingredients that is turai, tomato and besan. तो यहाँ हमारा सब्जी बन करके तैयार है तुरई की। आप भी खाइए, दूसरों को भी खिलाइए। पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुझे इससे मोटिवेशन मिलता रहे और मैं आपके लिए ऐसे ही न्यू न्यू रेसिपीज़ लाते रहूँ। Thank you so much for watching.